सो सभी प्रिय विद्यार्थियों को ढेर सारा नमस्कार। My self doctor Mukesh Kumar, स्वागत है आपका हमारे फोरम MKS चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गवर्नमेंट MEDICAL COLLEGE, सरकारी जो MEDICAL COLLEGE है, यहाँ पर एमबीबीएस का फीस कितना होता है। जी हाँ बिल्कुल, आपके जनरल कैटेगरी के लिए कितना होता है, ओबीसी के लिए कितना होता है, SC category, ST category, EWS का कितना होता है, और जो फिजिकली हैंडीकैप्ड है उनका फीस यहाँ पर कितना होता है एमबीबीएस कोर्स के लिए। तो चलिए यहाँ पर पूरा अपडेट आपको मिलने वाला है। सो देखिए प्रिय विद्यार्थियों, MEDICAL COLLEGE तीन प्रकार के होते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, आपके गवर्नमेंट MEDICAL COLLEGE होते हैं जहाँ पर फीस बहुत ही कम होती है, ना मात्र। दूसरा सेमी गवर्नमेंट MEDICAL COLLEGE होता है जहाँ पर आपका जो फीस है थोड़ा ज़्यादा होता है। तीसरा आपका प्राइवेट MEDICAL COLLEGE होता है जहाँ पर एमबीबीएस का जो फीस है बहुत ही ज़्यादा होता है। तो हम बात करेंगे government MEDICAL COLLEGE MBBS fees की। सो चलिए मेरे प्रिय विद्यार्थियों, वन बाय वन करके सभी MEDICAL COLLEGE का डिस्कस यहाँ पे कर लेते हैं। तो सबसे पहले आता है आपका, जैसा कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे, इंडिया का टॉप इंस्टीट्यूट एम्स की चर्चा हम यहाँ पर कर लेते हैं। एम्स इंडिया का टॉप MEDICAL COLLEGE है और इसी के साथ मौलाना आज़ाद, ये भी इंडिया का टॉप मेडिकल इंस्टीट्यूट है। तो यहाँ पर देखो आप एम्स दिल्ली, यहाँ पर आप एमबीबीएस, एमडी, एमएस सभी कोर्सेज कर सकते हो। और यहाँ पर एमबीबीएस की जो सालाना फीस होती है मात्र सोलह सौ अड़चास रुपये, यानी कि आप मात्र मान सकते हो साढ़े सोलह सौ या फिर सोलह सौ पचास रुपये एक साल की फीस होती है। क्या बात है, लायक बनता है देखो। और इसी के साथ जो हमारा मौलाना आज़ाद है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, मौलाना आज़ाद MEDICAL COLLEGE, इसका जो फीस है वो भी लगभग इतना ही रहता है। सो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, बहुत खुशी की बात है कि अगर आपके पास पैसे नहीं है, या फिर आपके पेरेंट्स या फिर आपका परिवार या फिर आप खुद गरीब परिवार से बिलोंग करते हो ना, तो फिर जो आपका डॉक्टर बनने का सपना है कोई दिक्कत नहीं, पैसा बाधा नहीं बनेगा सिंपली, ठीक है। और यहाँ पर सिलेक्शन कैसे होगा, कितनी रैंक पे होगा, वो भी हम आपको बताएँगे। तो यहाँ पर ये फीस मात्र आपका एक साल का रहने वाला है सोलह सौ अड़चास रुपये एम्स का। अब बढ़ते अगले MEDICAL COLLEGE की तरफ। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन इसको कर लेते हैं। ये देखिए पीजीआई चंडीगढ़, तो यहाँ पर पीजीआई चंडीगढ़ में जो आपका पीस है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको ले चलता हूँ। कैटेगरी वाइज यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। जैसे कि पहले तो इसके बारे में बता रखा है कि इसकी स्थापना 1960 में हुई थी और चंडीगढ़ सरकारी MEDICAL COLLEGE में से एक है, यानी कि ये काफ़ी इंडिया का ये भी टॉप है। सो यहाँ पर जो एमबीबीएस की कुल फीस है जनरल कैटेगरी और यहाँ पर ओबीसी पीडब्ल्यूडी का मात्र यहाँ पर चौबीस हज़ार नौ सौ, मात्र पच्चीस हज़ार मान लो आप, ठीक है, पच्चीस हज़ार फीस है। और एस सी एस टी वालों का देख लो आप, मात्र बीस हज़ार फीस यहाँ पर है। क्या बात है, इतने कम फीस में आप एमबीबीएस कर सकते हो। और यहाँ पर कितनी सीट है सब यहाँ पर बता रखा है, वो तो देखो आपने टेलीग्राम फॉलो कर रखा होगा तो पीडीएफ तो मिल ही जाएगा, है ना। अब यहाँ पर आपका पीजीआई का फीस ये रहने वाला है पच्चीस हजार और रिजर्व कैटेगरी वालों का मात्र बीस हजार रुपये। अब चलते हैं अगले MEDICAL COLLEGE की तरफ। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, अगला हमारा MEDICAL COLLEGE है Christian MEDICAL COLLEGE Vellore Bangalore. ये MEDICAL COLLEGE सीएमसी नाम से भी मशहूर है। और यहाँ पर आपको पता है कि नीट के बेसिस पे और नीट की रैंक के आधार पे आपका सिलेक्शन होता है। और यहाँ पर एमबीबीएस के एक साल की फीस बावन हजार आठ सौ तीस रुपये ये रहने वाली है। ये देखिए बावन हजार आठ सौ तीस रुपये आपके क्रिश्चियन MEDICAL COLLEGE MBBS की फीस रहने वाली है। अब बढ़ते हैं अगले MEDICAL COLLEGE की तरफ। जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, अगला हमारा NIMHANS National Institute of Mental Health Neuroscience Bangalore, यहाँ का जो फीस है और यहाँ पर देखो लेवल पर कोर्स करवाता है, ये पीजी कोर्स पे भी करवाता है, ठीक है। तो काफ़ी बड़ा MEDICAL COLLEGE है। और यहाँ पर एमडी की फीस भी आप देख सकते हो, एमबीबीएस की फीस भी आप देख सकते हो। सो यहाँ पर एमबीबीएस का फीस भी उतना ही रहने वाला है, जैसा कि मैंने आपको बताया था फिफ्टी टू थाउजेंड। फिर यहाँ पर अगला आता है आपका बीएचयू बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। तो यहाँ पर कितना होता है फीस, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। बीएचयू वाराणसी, बीएचयू एक सरकारी संस्था है। बीएचयू से एमबीबीएस या पूरा आ गया अपडेट। यहाँ पर एमबीबीएस का जो कुल फीस है एक लाख चौंतीस हजार, एक लाख चौंतीस हजार टोटल आपका यहाँ पर ये देखिए। और यहाँ पर दाखिला के लिए आपको नीट यूजी पास करना होता है, क्लियर, एग्जाम क्वालिफाई करना होता है। और कितना रैंक आपको लाना होगा वो भी हम आपको बताएँगे कि यहाँ अगर आपको यहाँ पर सिलेक्शन पाना है एम्स में, मौलाना आज़ाद में, बीएचयू में, तो कितना नंबर आपको लेकर आना होगा। तो बहुत कम फीस है यहाँ पर बीएचयू में एमबीबीएस का।
और जैसा कि आपको तो पता ही है, बी एच यू का इंडिया में नाम चलता है और अगर आप वहाँ से एमबीबीएस करते हो तो डेफिनेटली आपका भी नाम चलेगा। फिर अगला आता है Jawaharlal institute of post graduate, जिसको आप जिपमर बोलते हो। तो जिपमर से एमबीबीएस का पीस देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे, बहुत ही लोएस्ट फीस होता है। यहाँ पर इसके बारे में दे रखा है कि इसका स्थापना जो है 1823 में हुई थी, यूरोपियन मेडिसिन की पढ़ाई के लिए एशिया का सबसे पुराना माना जाता है, ठीक है। और एमबीबीएस की एक साल की फीस यहाँ पर छः हजार छह सौ रुपये रहने वाली है, यानी कि कंप्लीट आपका एमबीबीएस मात्र पच्चीस हज़ार में कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए, तो यहाँ पर ये जिपमर का फीस स्ट्रक्चर रहने वाला है। फिर बढ़ते अगले MEDICAL COLLEGE की तरफ, जो कि है आपके उत्तर प्रदेश का किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी। यहाँ पर देखो 905 में स्थापित हुआ था। इस मेडिकल स्कूल को उत्तर प्रदेश सरकार ने सितंबर 2002 में अपग्रेड किया था। ये देखिए इसके बारे में लिखा हुआ है यहाँ पे। और इसका जो फीस है वो रहने वाला है 2.46 लाख रुपए। ये टोटल फीस है आपका, ठीक है, कंप्लीट हो जाएगा 2.46, दो लाख छियालीस हज़ार में आपका एमबीबीएस केजीएमयू से कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पे आप बोलोगे सर हमको तो ये वाला चाहिए, तो कितना नंबर हमको नीट में लाना होगा? तो देखो उसके ऊपर भी कंटेंट आपको मिलेगा। अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है, तो मैं बताऊँगा आपको कि एम्स के लिए कितना लाना पड़ेगा, मौलाना आज़ाद के लिए कितना नंबर लाना पड़ेगा, है ना। आपके यूपी में जितने भी MEDICAL COLLEGE है, टॉप से लेके आपके स्टेट, आपके डिस्ट्रिक्ट तक, उनके लिए कितना नंबर लाना पड़ेगा। और भी चलो यहाँ पर देख लेते हैं इंडिया के टॉप। अब यहाँ पर आप बोलोगे सर गवर्नमेंट का तो आपने दिखा दिया, थोड़ा सा प्राइवेट MEDICAL COLLEGE का भी झलक हमको दिखा दो। तो देखिए अगर आप बोल ही रहे हो ना, तो झलक मैं आपको दिखा देता हूँ। ये प्राइवेट है कस्तूरबा MEDICAL COLLEGE के एम सी, ये एक प्राइवेट MEDICAL COLLEGE है और इसका जो फीस है एमबीबीएस का देख लो आप, 43 लाख, यानी कि आप तो पूरा ही मान लो क्योंकि 95,000 इसमें दे रखा है, तो 44 लाख आप मान के चलो, इतना होता है प्राइवेट का। और मैं तो कहता हूँ ये तो कम से कम है, किसी में 60 लाख भी होता है, है ना, 70 लाख भी होता है। तभी तो मैं आपसे बोलता हूँ कि नीट की तैयारी अच्छे से कर लो, आपका पैसा भी बच जाएगा और आपको एक अच्छा मेडिकल इंस्टीट्यूट भी मिल जाएगा अगर आपके नीट में अच्छे नंबर आ गए। क्योंकि आपको पता है कि अभी प्राइवेट में मैंने आपको दिखाया कहीं पर हज़ार रुपये फीस है, कहीं पर सोलह सौ रुपये फीस है, है ना, कहीं पर पाँच हज़ार फीस है सरकारी में, जबकि प्राइवेट में तो आपने देख लिया ना, प्राइवेट में तो इम्पॉसिबल है करना। तो अगर आप चाहते हो कि गवर्नमेंट से करे तो बस नीट में अच्छे नंबर लेके आ जाओ।
अगर आपके नीट में अच्छे नंबर आ गए तो आपकी लाइफ सेट है, क्योंकि आपके ऊपर फीस का कोई भी बर्डन नहीं रहेगा और मात्र हज़ार पंद्रह सौ रुपये में आप एमबीबीएस कर लोगे, वो भी इंडिया के टॉप मेडिकल इंस्टीट्यूट से। तो देखो आपका 720 का होता है पेपर, तो इनमें से अगर आपके 700 प्लस भी आ जाते हैं तो भी आपको अच्छा सा टॉप लेवल का MEDICAL COLLEGE यहाँ पर मिल जाता है। लेकिन आप बोलोगे सर मिलेगा कैसे, तो मैं आपसे बोलता हूँ कि आप तैयारी देखो, मैंने आपके लिए नोट्स वगैरह सब अवेलेबल करवा रखे हैं, है ना, आपके लिए वीडियोज वगैरह सब आपको अवेलेबल करवा रखे हैं। अगर आप देखना चाहो, तैयारी करना चाहो तो कर सकते हो, क्योंकि एग्जाम पास में है तो क्रैश कोर्स लॉन्च कर दिया MKS ACADEMY ने, तो लिंक नीचे दे रखा है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद मोबाइल नंबर से लॉगिन हो जाना है। इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा, नीचे स्क्रॉल करना है, होम का, पेज का, स्टोर का, चैट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो स्टोर पे क्लिक आपको कर देना है। सो ये सारे कोर्सेज ओपन यहाँ पे हो जाएंगे। अगर आपको बीएससी नर्सिंग का तैयारी करना है तो ये वाला कोर्स आपके लिए सबसे बेस्ट है। अगर आपको नीट का तैयारी करना है तो फिर ये वाला कोर्स मात्र 799 में घर बैठे तैयारी कर सकते हो, और ये जो प्राइवेट कॉलेज में लाखों की फीस है वो आप बचा सकते हो। सो अगर आप कोर्स ज्वाइन करने में कोई दिक्कत आती है तो फिर आप ये कोचिंग क्लासेज के जो नंबर है इन पर आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हो, हम आपकी हेल्प करेंगे ऑनलाइन कोचिंग के लिए। सो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, अगर आपको प्राइवेट MEDICAL COLLEGE की इतनी भारी भरकम फीस से बचना है तो नीट की तैयारी शुरू कर दो, ताकि आपको एक अच्छा गवर्नमेंट MEDICAL COLLEGE मिल जाए और आप एक अच्छा डॉक्टर बन सको। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है हमारे टेलीग्राम और एप्लीकेशन का।